एक popular crime fiction writer Garry Disher ने कहा था, एक राइटर जो है वो थ्रिल को कहीं भी सेट करके उसे कन्विंसिंग बना सकता है। जरूरत है क्राइम को हाईलाइट करने की या फिर पढ़ने वाले को सेटल होने का मौका ना देने की। Film kuch hat ke के आज के इस एपिसोड में हम जिस Film की बात करने जा रहे हैं वो एक Malyalam Crime thriller film है जो 2020 में रिलीज हुई थी। ये Film इतनी डिफरेंट थी कि आप में से काफी लोग इसके बारे में जानते होंगे। ऑफ कोर्स मैं भी जानता था, लेकिन जैसे कि हमारी सेगमेंट का रूल है कि जब तक Film Hindi dubbed में यूट्यूब पे उपलब्ध ना हो हम उसके बारे में बात नहीं करते हैं। तो फाइनली ये Film यूट्यूब पर Hindi में अवेलेबल हो चुकी है। हाँ, ये ऑफिशियल Hindi dubbed तो नहीं है and of course fan dubbing है तो उतना प्रोफेशनली नहीं किया गया है, लेकिन फिर जिन्हें मलयालम नहीं आती उन्हें इस तरह की डबिंग में भी एटलीस्ट Film समझ तो आ ही जाएगी। तो चलिए बात करते हैं इस Crime thriller film के बारे में। Welcome to Palat tera dhyan kidhar hai। इस Film के राइटर डायरेक्टर हैं Midhun Manuel Thomas और Film के लीड रोल्स में है Kunchacko Boban, Sharaf U Dheen, Sreenath Bhasi, Jinu Joseph, Unnimaya Prasad और हरिकृष्णन। एक Crime thriller suspense film को एंगेजिंग बनाए रखना बेहद जरूरी होता है और किस तरीके से स्क्रीन प्ले ऑडियंस के माइंड के साथ खेलती है, यही चीज Film को डिफरेंट बनाती है। एक साइकोलॉजिस्ट का एक साइको किलर जिसने 14 मर्डर किए हो, उससे मिलने के लिए जेल में आना और फिर साइको किलर जिस प्रकार से उसे अपने मन के अंदर चल रही भावनाएं बताता है, उसी से यह एहसास होने लगता है कि Film में साइको किलर को पास से जानने का मौका मिलेगा।
Your sleepless nights are coming.
वो साइको किलर बताता है कि उसे बचपन से ही मुर्गियां काटने में मजा आता था और खास तौर से उन्हें तड़पता देख उसे खुशी होती थी। लेकिन यह हमारा असली कल्प्रिट नहीं था। लेकिन डायरेक्टर ने इस कैरेक्टर को Film की शुरुआत में डालकर एक तरह से Film की थीम को क्लियर कर दिया कि Film किस बारे में होने वाली है। शहर में 5 पुलिस वालों की दर्दनाक हत्या पूरे महकमे को हिलाकर रख देती है। इसे इन्वेस्टिगेट करने के लिए एक टीम गठित की जाती है जिसमें पुलिस की मदद के लिए एक साइकेट्रिस्ट को भी मिलाया जाता है ताकि उन्हें केस को समझने में मदद मिल सके। Film का स्क्रीन प्ले जबरदस्त है, न गानों पर वक्त जाया किया गया है ना रोमांस पर, बल्कि Film पूरे वक्त यानी 2 घंटे 24 मिनट अपने ट्रैक से एक पल के लिए भी नहीं खिसकती। इस तरह की फिल्मों में मर्डर मिस्ट्री सुलझाने के लिए जो क्लूज सामने आते रहते हैं वो रोमांच पैदा करते हैं। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो ये कि दर्शक ये जानने के लिए भी उत्सुक रहता है कि आखिर ये साइको किलर ये कत्ल क्यों कर रहा है।
Anwar Hussain.
तो film का हीरो अनवर इस केस की हर छोटी बड़ी चीज पर अपनी पैनी नजर बनाए रखता है और यह चीज film में इंटरेस्ट बनाती है। Film के शुरुआत में ही लिखा आता है इंस्पायर्ड फ्रॉम ट्रू इवेंट्स, लेकिन यह film किसी एक इंसिडेंट से इंस्पायर्ड film नहीं है। हाँ, एक केस था जिससे इंस्पायर्ड था film का एक पार्ट। तिरुवनंतपुरम में 30 साल के लड़के ने अपने पूरे परिवार को मारकर कंपाउंड में डाल दिया था। उसके परिवार में 60 साल के उसके पिताजी ए राजा थंकम, अट्ठावन साल की उनकी माताजी डॉक्टर जीन पद्मा, 26 साल की उसकी बहन कैरोलिन और 70 साल की विजुअली चैलेंज्ड उसकी एक रिलेटिव ललिता थी। इन सब के मर्डर के जुर्म में अपराधी कैडल को इंसिडेंट के दो दिन बाद गिरफ्तार किया गया था। जब उसे गिरफ्तार किया गया तो उसने बताया कि वो पारासाइकोलॉजी और एस्ट्रल प्रोजेक्शन में बिलीव करता है और उसी ने इसे प्रेरित किया इन मर्डर्स को करने के लिए। एस्ट्रल प्रोजेक्शन को आसान शब्दों में आउट ऑफ बॉडी ट्रेवल भी कहा जा सकता है। एनीवेज, इस एपिसोड को बनाने का मकसद ऑफ कोर्स इस film के बारे में बताना तो था ही, लेकिन इसे देखते हुए एक अजीब सी कसमसाहट होती है Dark Web को लेकर, उस परिस्थिति को सोचकर कि कैसे एक आदमी इतना वहशी बन जाता है। दोस्तों, भाइयों और बहनों, जैसे जैसे इंटरनेट हमारे जीवन में पैर पसारता जा रहा है, हम भी उसकी तह तक जाने की कोशिश करने लगे हैं। इसके बाद क्या, ये कैसे हो सकता है, वो क्यों हुआ, ऐसे लाखों सवाल हैं जिनके जवाब के लिए हम इंटरनेट, गूगल का सहारा लेते हैं। और इन्हीं में से एक है Dark Web या फिर इल्यूमिनाटी जैसा कुछ राज, जिन्हें ढूंढने के लिए बहुत से लोग हाथ पैर मारते रहते हैं, लेकिन इन सब चीजों से होने वाले नुकसान के बारे में हम शायद सोच ही नहीं पाते। दूसरे शब्दों में कहें तो अगर Dark Web या इन जैसी चीजों के एक परसेंट नुकसान का भी पता है तो जरूरत क्या है इसमें घुसने की। I am not sure मैं ये सब क्यों बता रहा हूं, बट film देखते हुए मुझे ये सब ख्याल आ रहे थे। Film के बीजीएम बहुत अच्छा है, थ्रिल और सस्पेंस म्यूजिक को शानदार तरीके से मिक्स करके सीन में जरूरत के अनुसार उसका इस्तेमाल किया गया है, जो सीन की इंपॉर्टेंस को बढ़ाता है। Film का एग्जीक्यूशन कमाल का है। एक साइकोलॉजिकल थ्रिलर film को इतने असरदार ढंग से प्रस्तुत किया गया है कि आप film के साथ लास्ट तक जुड़े रहेंगे।
So brutal.
We have a serial killer.
Climax scene को भी बहुत ड्रामेटिक वे में दिखाया गया है। एक्शन सीन्स लास्ट में है, लेकिन बहुत अच्छे से एग्जीक्यूट किया गया है। Film में कातिल के वहशीपने को दिखाने के लिए विजुअल्स से ज्यादा डायलॉग्स का इस्तेमाल किया गया है, जो काम कर गया है। कातिल के मारने के तरीके को जैसे बताया जाता है वो आपके मन में कातिल के लिए नफरत पैदा करने लगता है। Film के एक्टर्स का काम भी अच्छा है। डायलॉग डिलीवरी पर टिप्पणी नहीं कर सकता क्योंकि यहां Hindi डबिंग बहुत अच्छी नहीं है, और अगर अच्छी होती भी तो भी मलयालम में बोले गए संवादों को आप Hindi में जज नहीं कर सकते कि कितने क्लियर वे में उसने डायलॉग डिलीवरी की होगी। ये film Telugu में Midnight Murders के नाम से आहा OTT पर रिलीज हुई थी और Bengali में भी इसका रीमेक बना है जिसका नाम है Mukhosh.
तो दोस्तों Film ना देखी हो तो जरूर देखें और एंटरटेनमेंट के पर्पस से ही देखें, और देख चुके हैं तो हमारे साथ शेयर जरूर कीजिए कि Film आपको कैसी लगी। That's all for today friends, please like, comment, share and subscribe the channel if you like the video. Like me on Facebook, links are in the description. Be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए।